नमस्कार दोस्तों मैं वैश नवी स्वागत करती हूँ आप सभी का फास्ट इंडिया न्यूज वन में आए देखते हैं आज की कुछ मुख्ये खबरें मधुबनी जिला क्लुआही थाना क्शेत्र के मलमल में स्थित प्रामीन वित्रक इंदन गैस एजेंसी के गोदाम से गैस नहीं मिलने से नाराज उप्भोगताओं ने रविवार को क्लुआही बासो पट्टी मुख्य मार्ग को जाम कर जम कर हंगामा किया इस दौरान ग्यांस एजेंसी मालिक के खिलाफ नारेबाजी भी की उप्भोगताओं के अनुसार काफी दिनों से गैस नहीं मिलने से लोगों के अंदर काफी नाराजगी देखने को भी मिली अलाक रोशित प्रामीनों ने काफी देर तक मुख्य मार्ग को जाम करके रखा उप्भोगताओं ने बताया के हम कई दिनों से लेने आते हैं लेकिन हम लोगों गैस नहीं मिल रहा है और ना ही गैस एजेंसी वाले कोई उच्चित जवाब देते हैं चमपा निवासी सुरेश यादव ने बताया के मुझे गैस कनेक्शन दो साल दो महीना हो गया है लेकिन अभी तक एजेंसी के द्वारा मुझे पास्बुक नहीं दिया गया है पास्बुक मानता हूं तो कहते हैं कल ले लेना 26 महीना गुजर गया लेकिन अभी तक इन लोग कौनुसा कार्ड नहीं मिला को गैस उठा रहे अप जे दे रहे लेकिन गैस का नहीं दिया इज़ेंसिय के आपने किसी काम कहा किया हुआ का जब पचीश तारिक आई है थे 15 तारिक आई है अभी तक दो साल दू महिना हो गया अभी तक आश्वम्न नहीं आपको दिया जारा है आपका नम भर चंपा जैस नहीं मिल देख सब्सक्राइब सब्सक्राइब बुद्ध के वित्रन हुआ उस दिन से बहुत कि आएगा परस निकल आएगा आएगा आव इसे पहले यहां से जो इसे दोग आड़ी माल वापस लेगे लिए और आप बांकी माल यहां पर बित्रन करते हैं आप लोगों ने बासोपटी मुख्य सड़क को जाम किया है मन्शा क किसने का जो करना है कर लो आपका नाम राम भागो घर बलवा तो आज के लिए बस इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसे है कुछ खास और बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए देखते रहे फास्ट इंडिया निउस बन